Hello everyone, this is NitashaChaturvedi and welcome to all on our YouTube channel that is EasyLearning247. और आज की क्लास में हम बहुत इंटरेस्टिंग सा टॉपिक करने वाले हैं, that is mobile system. So mobile system के बारे में हम लोग आज की क्लास में जानकारी लेते हैं। ये वीडियो उन सभी लोगों के लिए हेल्पफुल होने वाली है जो लोग रिसेंट कंप्यूटर की रिलेटेड या IT से रिलेटेड वैकेंसी का इंतजार कर रहे हैं, जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं। साथ ही जो लोग इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं, बीटेक, बीसीए, एमसीए या फिर आप लोग अगर NCERT बेस्ड 11, 12, 9, 10 की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो सभी स्टूडेंट्स के लिए हेल्पफुल होने वाली है। और एक ये बेसिक टॉपिक है जिसके बारे में जानकारी आप सभी को होनी चाहिए। सो, हम आज की क्लास में अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं, Mobile System. सो बेसिकली जो mobile फ़ोन होता है ये टू वे रेडियो, इसमें ट्रांजिस्टर होता है, ट्रांसमीटर होता है और रिसीवर होता है। यानी mobile फ़ोन जो होता है वो टू वे रेडियो, जिसके अंदर हमारा रेडियो ट्रांसमीटर होता है और रेडियो रिसीवर्स होता है। ठीक है, अब देखो जैसे कि यहाँ पर एक टावर है जिसके थ्रू सिग्नल हमारा mobile फ़ोन ले रहा है और ये वर्क कर रहा है। सिमिलरली यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि हमारा जो टावर है ये जो सिग्नल ले रहा है ये लोकल वायरलेस एक्सेस पॉइंट से ले रहा है। अब यहाँ का जो टावर होगा वो एक रिमोट वायरलेस एक्सेस पॉइंट से सिग्नल लेगा और ये जो सिग्नल है ये टावर के थ्रू हमारे mobile फ़ोन में एक्सेस हो जाएंगे। यानी mobile फ़ोन जो वर्क करता है, जैसे हम कॉलिंग यूज़ कर रहे हैं या अपना इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं, तो वो हमारा जो सिग्नल ले रहा है, सिग्नल्स को वो एक टावर के थ्रू लेता है। ये जानकारी आप सबको होगी। और जो टावर होते हैं वो लोकल वायरलेस एक्सेस पॉइंट्स के थ्रू सिग्नल लेते हैं और ये जो सिग्नल होते हैं ये रिमोट वायरलेस एक्सेस पॉइंट से सिग्नल लेते हैं और इस टावर के जरिए हमारे mobile में सिग्नल आते हैं। ये रेडियो वेव्स पर वर्क करते हैं जो mobile फ़ोन होते हैं। तो रेडियो ट्रांसमीटर रिसीवर यहाँ पर टू वे रेडियो जो सिस्टम होता है वो वर्क करता है एक Mobile System में। आगे की बात कर लेते हैं। देखो mobile फ़ोन में बेसिकली जो कंपोनेंट्स होते हैं वो क्या-क्या होते हैं। mobile फ़ोन में एक सर्किट होता है जिसे एज अ ब्रेन, जैसे कि हमारे कंप्यूटर में हम बात करते हैं सीपीयू की, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, सिमिलरली हमारे mobile फ़ोन में भी एक प्रोसेसर होता है जिसे जिसको हम सर्किट बोर्ड बोलते हैं। एक एंटीना, एक हमारी डिस्प्ले होती है जिसे एलसीडी, एलसीडी के अलावा आज के टाइम में बहुत सारी डिस्प्ले आ गई हैं, हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। उसके अलावा कीबोर्ड होता है, या तो अगर कीपैड mobile है तो कीबोर्ड होगा और या अदरवाइज टच स्क्रीन होगी। उसके अलावा माइक्रोफोन होते हैं, स्पीकर होता है और बैटरी होती है। ये हमारे mobile के एक मेन मेन कंपोनेंट होते हैं। इसके अलावा जैसे जैसे mobile फ़ोन एडवांस हो गया, mobile फ़ोन के आज के टाइम में बहुत सारे फीचर्स आ रहे हैं, बट बहुत सारे कंपोनेंट्स आ रहे हैं, बट ये एक कॉमन कंपोनेंट है जो एक स्मॉल छोटे से लेकर बड़े mobile में कितने भी अच्छा फ़ोन है या एक नॉर्मल mobile है कीपैड भी, उसमें भी ये सारे फीचर्स होते हैं। आगे बात कर लेते हैं। अब मैंने जैसा कि बताया था कि हमारी जो डिस्प्ले एलसीडी mobile में बेसिकली यूज हो रही है, अब डिफरेंट टाइप्स की जो टच स्क्रीन आज के टाइम में यूज हो रही है उनकी बात कर लेते हैं। देखो सबसे पहले जो यूज होती थी, आज के टाइम में ये इतना ज्यादा यूज नहीं होता है। तो जो हमारी जो एलसीडी होती थी वो भी एलसीडी के भी बहुत सारे टाइप है, वही हम डिस्कस कर रहे हैं। देखो टीएफटी थिन फिल्म ट्रांजिस्टर, ये एक एलसीडी है, एलसीडी डिस्प्ले है जिसमें कि इमेज क्वालिटी बेटर होती है और हायर रिजोल्यूशन होता है। इसकी जो कॉस्ट होती है वो चीप मैन्युफैक्चर होती है। अब अगर टीएफटी के फोन है जिसकी स्क्रीन जो है वो टीएफटी है, थिन फिल्म ट्रांजिस्टर वाली, वो वाली जो mobile फोन है वो काफी सस्ते आते हैं। रिजल्ट बिहाइंड देन रीजन इसका ये है कि जो उसकी स्क्रीन होती है वो काफी चीप अमाउंट में बन जाती है, लेकिन ये हमारी आंखों के लिए इतनी ज्यादा इफेक्टिव नहीं होती है। सो इस वजह से हम लोग ये फोन का यूज कम करते हैं या वो लोग यूज करते हैं जिनका बजट बहुत ज्यादा कम होता है। आईपीएस। अब आती है in place switching. Most of the लोगों के पास जो 2018, 19, 20 वाले हैं उनके पास ये वाले mobile होंगे। अगर वो एमआई के mobile या सैमसंग के mobile यूज कर रहे हैं उनके पास, उनकी आप देख सकते हैं। जिनके पास 2017, 18, 19 वाले mobile हैं स्पेशली उनके लिए बात कर रही हूँ, वो इन प्लेस स्विचिंग हम लोग ये एलसीडीज का यूज करते थे उस टाइम पर। आज दो तीन साल के, देखो एक एक साल में even at a one month में, वन डे में Technology कहाँ से कहाँ पहुंच जाती है आपको पता भी नहीं चलता। ये 2018, 19, 20 की ज्यादा पुरानी बात नहीं है, 17, 18, 19 की, लेकिन हम लोग तब क्या यूज कर रहे थे आईपीएस, और आज के टाइम में हम क्या यूज करते हैं आगे देखेंगे। और आज भी बहुत सारे मोबाइल्स में जो लो बजट के आ रहे हैं वहां पे आईपीएस यूज हो रहा है, जो एक मॉडरेट रेंज के आ रहे हैं, छह सात आठ हजार वाले, उस दस हजार वाले इवन, उसमें ये वाली चीज बहुत सी कंपनीज आज भी यूज कर रही हैं। तो ये क्या है, इन प्लेस स्विचिंग, यानी टीएफटी की जगह से यूज किया गया, ये भी एक एलसीडी है, समवॉट एडवांस वर्जन है टीएफटी का। LCDs are way of an improve displays की डिस्प्ले इंप्रूव की गई, मोर बैटरी फ्रेंडली, इसमें बैटरी फ्रेंडली हुआ और फाउंड हाई एंड प्रोसेस, मतलब जैसे हम स्क्रीन पर एक बार क्लिक करते हैं तो जो हमारा रेस्पॉन्स टाइम है वो बहुत इसके कंपैरिजन में थोड़ा फास्ट हुआ। अब आती है थर्ड बात, resistive and capacitive. There are two type of touch screen LCD displays, resistive and capacitive. Resistive दो, अब रेजिस्टिव और कैपेसिटिव दो टाइप की जो टच स्क्रीन आती है। Resistive touch screen has two layers, इसमें दो लेयर्स होती हैं, एक कंडक्टिव material and a small gap, और उनके बीच में स्मॉल गैप होता है और एक होता है ट्रांसपेरेंट कंडक्टर। यहाँ पे दो लेयर आती हैं। कैपेसिटिव स्क्रीन में क्या होता है, मोर रेस्पॉन्सिव, ये जो कैपेसिटिव स्क्रीन होती है ये रेस्पॉन्सिव ज्यादा होती है देन रेजिस्टिव। रेजिस्टिव स्क्रीन की स्क्रीन के कंपैरिजन में जो कैपेसिटिव स्क्रीन है वो ज़्यादा रेस्पॉन्सिबल रेस्पॉन्स देती है, मतलब ईजियर रेस्पॉन्स देती है। जैसे कि आप जो अपनी जो mobile फ़ोन की स्क्रीन है, अगर आप नॉर्मल क्लिक करते हैं या बैक करते हैं या कोई ऐप को ओपन करते हैं तो ये थोड़ा फास्टर रेस्पॉन्स देती है। Therefore founds high end phones mostly. तो जो कैपेसिटिव स्क्रीन के जो फ़ोन आते हैं वो हाई एंड फ़ोन मतलब काफ़ी कॉस्टली, जैसे आईफोन वगैरह ये जो होते हैं mobile जो अच्छे वाले फ़ोन आते हैं आ, वो कैपेसिटिव स्क्रीन्स के आते हैं, ये बोल सकते हैं, क्योंकि इनकी स्क्रीन ही इतनी अच्छी होती है। उसके अलावा अब बात करें आज के टाइम में जो अच्छी कंपनीज हो रही हैं, even at your M I, Samsungs और नॉर्मल mobile मॉडरेट रेंज के भी वो ये यूज करने लग गए हैं। तो अब आ रहा है ऑर्गेनिक एलईडी। ये पहली चीज मैं बता दूं, ऑर्गेनिक एलईडी आंखों के लिए अच्छे होते हैं एज कंपेयर टू, बहुत अच्छा तो फोन चलाना वैसे भी नहीं होता है, but as compare to TFT IPS ये आईज के लिए ठीक होते हैं। इज अ न्यूअर Technology, एक नई Technology है, use in a mobile monitor display. They are better than LCD. ये एलसीडी के कंपैरेटिवली काफी बेटर है, ऑफन फास्ट रेस्पॉन्स, और इसका रेस्पॉन्स इन तीनों के कंपैरिजन में काफी ज्यादा फास्ट होता है। इसकी ब्राइटनेस काफी अच्छी होती है। अब आपको आता है एमोल्डेड एंड सुपर एमोल्डेड, ये भी दो टाइप के आते हैं, एमोल्डेड एंड सुपर। ये एमोल्डेड का मतलब है active matrix organic light emitting diode, और सुपर एमोल्डेड मतलब सुपर है ये, इससे भी ज्यादा। तो जितना ये आज के टाइम में देखो, फर्स्ट इसका फीचर क्या है, ये जो यूज हो रही है ये एक नया नई Technology है। पहली चीज एलसीडी के कंपैरिजन में ये फास्ट रेस्पॉन्स करती है। इसका जो वायर्ड व्यूइंग एंगल्स है, वायर है, उसके अलावा ये ब्राइटनेस इसकी बहुत ज्यादा होती है, और जो active matrix LEDs and transparent इसमें अच्छा होता है। मतलब आज के टाइम में जो अच्छे फोन है, इवन एट मॉडरेट फोन, वो एमोल्डेड और मोल्डेड यूज कर रहे हैं। ठीक है, तो आपको ये बात समझ में आई होगी कि जो ऑर्गेनिक लाइट एमिटिंग डायोड है that is OLED, AMOLED and super AMOLED, ये अच्छे और मॉडरेट फोन्स में आज के टाइम में यूज हो रहे हैं। थोड़े कॉस्टली होते हैं, रीजन बिहाइंड इसकी स्क्रीन है, थोड़ी आंखों के लिए as compare to LED, L, वो टीएफटी और आईपीएस थोड़ी ठीक होती है आंखों के लिए ये स्क्रीन। सो बात कर लेते हैं आगे।
अब हम mobile फ़ोन में एक स्क्रीन देखते हैं, बैटरीज देखते हैं, तो बैटरीज के बारे में भी थोड़ी बहुत जानकारी ले लेते हैं। देखो, तो सबसे पहली बात कर लेते हैं कि जो बैटरी होती है, आपको क्या चाहिए कि आपका फ़ोन जल्दी चार्ज हो, सुपर फास्ट चार्ज हो, प्लस वो लॉन्ग टाइम तक चले। ये सभी चेक करते हैं बैटरी, तो I hope सभी चेक करते हैं। तो बैटरी भाई देखो, बैटरी ह्यूज रोल प्ले करती है एक किसी भी नॉर्मल स्मार्टफोन में। तो एक सबसे पहले बात आती है एलपी, यानी लिथियम पॉलीमर बैटरीज। ये मोस्ट एडवांस बैटरीज होती है, अवेलेबल मार्केट में राइट now available हैं। Plastic instead of metal, metal के कंपैरेटिवली यहाँ प्लास्टिक यूज की जा रही है, which makes a usable and smartphone any type. Lithium polymer batteries do not suffer for memory effect, 40% more battery life than others. इसकी जो लिथियम पॉलीमर बैटरी होती है, इसकी बैटरी लाइफ अच्छी होती है और ये ये जो बैटरीज होती है मेमोरी इफेक्ट से सफर नहीं करती। ऐसा नहीं होता कि हमारी मेमोरी फुल होने से ये फोन में कोई प्रॉब्लम करे, क्रिएट करे। तो ये बैटरी एज कंपेयर टू हमारी नॉर्मल जो मेटल्स की बैटरी होती है उसके कंपेरेटिवली अच्छी है। अब आती है लिथियम आयन बैटरीज। ये advance allow high charge capacity based on size and weight battery. अब however these are slightly expensive, but जो लिथियम आयन बैटरी होती है ये बहुत जल्दी फास्टली चार्ज हो जाती है, ठीक है, इस साइज के कंपैरेटिवली बहुत ज़्यादा जल्दी चार्ज हो जाती है, बट ये थोड़े as compare to lithium polymer battery के कंपैरेटिवली ये थोड़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव होती हैं, ठीक है। As a end battery capacity will not reduce, और इसकी बैटरी कैपेसिटी जैसे इसकी रखे रखे इसकी बैटरी कैपेसिटी रिड्यूस हो जाती है, बट इसकी बैटरी कैपेसिटी जो लिथियम आयन बैटरीज हैं इसकी जो बैटरी कैपेसिटी है वो रिड्यूस नहीं होती। अब आती है nickel cadmium. These are cells that suffer a memory effect. ये जो बैटरी होती है मेमोरी इफेक्ट से सफर करती है। The memory effect का रिजल्ट रिड्यूसिंग कैपेसिटी। ये क्या होती है, जो निकल कैडमियम बैटरीज होती हैं, हमारा फोन रखे रखे नॉर्मली फोन को हम यूज भी नहीं कर रहे, स्टिल वो हमारी बैटरी खत्म हो रही है, तो ये ज्यादा अच्छी नहीं होती है। निकल मेटल हाइड्राइड बैटरीज, ये क्या होती है, निकल कैडमियम हाइड्राइड, ये हमारी सेम साइज होती है, इसके लिए जैसा सेम साइज, ये 30 और 40% मोर बैटरी जूस देन अदर्स। ये जो हमारी बैटरीज होती हैं दूसरे ऐप्स को दे देती है। बेसिकली सबसे अच्छी हमारी जो बैटरी होती है लिथियम आयन बैटरीज, और सेकंड नंबर ये होती है। अगर आप कभी भी mobile परचेज करें तो अपनी बैटरी देख लीजिए, लिथियम आयन बैटरीज है, लिथियम पॉलीमर बैटरी है, इसके अलावा कोई और बैटरी हमारी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। मेजर जो हमारी बैटरीज होती हैं two, two thousand M A H, four thousand M A H, six thousand M H, इस तरीके से होती हैं।
अब हमारा जो mobile फ़ोन का जो स्ट्रक्चर होता है, mobile फ़ोन की जो ऑर्गेनाइजेशन होती है वो किस तरीके से होती है देख लेते हैं। अब सबसे पहले हमारा एक, जैसे कि हम कंप्यूटर में सीपीयू पढ़ते थे, सिमिलरली यहाँ पे हमारा आता है एक, यहाँ पे देखो आप यहाँ पे देख सकते हो, तो ये communication processor, digital signal processor. अब ये जो हमारा प्रोसेसर होता है, ये हमारा सबसे पहले mobile में एक बात आती है प्रोसेसर की। अब इस प्रोसेसर में हमारे दो, एक टर्म आता है कोडेक। अब ये what is codec, codec क्या है? कोडेक है compresses data to enable और कंप्रेसेस डेटा और डीकम्प्रेसेस डेटा। बेसिकली कोडेक का मतलब हुआ कंप्रेसेस डेटा और डीकम्प्रेस डेटा। जब हम mobile को जब हम किसी डेटा को सेंड करते हैं तो उसको कंप्रेस करना और रिसीव करते हैं तो उसको भी कंप्रेस करना। अब ये जो कोडेक है ये भी दो टाइप में डिवाइड है, एडीसी और डीएसी। एडीसी का मतलब है एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्जन और डीएसी का मतलब है डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्जन। अब हमारी जो प्रोसेसर होते हैं उससे एक चीज अटैच होती है, that is APU, application processing unit, जिसके थ्रू हमारे जो एप्स वगैरह होते हैं mobile में और जो ग्राफिक प्रोसेसिंग यूनिट होती है वो सब मैनेज होती है। यहाँ पे इसके थ्रू हमारी जो मेमोरी होती है that is RAM और ROM, RAM random access memory, ROM read only memory. Mobile को जब ऑन ऑफ करते हैं उस समय हमारी रोम यूज कर, होती है और बेसिकली जो हमारा प्रोसेसर से डायरेक्टली कनेक्ट होती है वो होती है रैम। अब हम इसके थ्रू जो अपना इस प्रॉपर हमारे प्रोसेसर के थ्रू हमारी जो स्टोरेज एक्स्ट्रा बैटरी होती है, जो हम एसडी कार्ड के थ्रू हम mobile में या एक्सटर्नल पेन ड्राइव के थ्रू हम जो स्टोरेज होता है वो स्टोर कर सकते हैं। यानी आप एक्स्ट्रा एसडी कार्ड भी यहाँ पर सपोर्ट कर सकता है। उसके बाद यहाँ पे एक पावर मैनेजमेंट, ये भी हमारी नॉर्मल प्रोसेसर से ही कनेक्ट होता है, जिसमें पावर मैनेजमेंट में क्या होता है कि हमारा जो बैटरी है वो चार्ज, चार्जर कैसे हो रहा है, चार्जर क्या है उसका, बैटरी क्या है, बैटरी का टाइप क्या है, यानी बैटरी इसमें, इसमें एम जी एम टी में बैटरी पैक किसमें हो रही है, किस चीज में बैटरी हो रही है, ये हमारा पावर मैनेजमेंट है। इसके बाद आती है हमारे यहाँ पर इसी प्रोसेसर से कैमरा यूनिट अटैच होती है। ये कैमरा यूनिट हमारी डिस्प्ले से भी अटैच होती है। अब डिस्प्ले हमारी, डिस्प्ले हमारी कीबोर्ड और डिस्प्ले स्क्रीन से अटैच होती है। कीबोर्ड यानी हमारी जो टच स्क्रीन है उससे, या कीबोर्ड से, नॉर्मल कीपैड वाला mobile है तो उससे अटैच होती है। और जो हमारी डिस्प्ले होती है वो हमारी कैमरा यूनिट से भी अटैच होती है। उसके अलावा जो हमारा प्रोसेसर होता है वो हमारे उसके थ्रू हमारे सिग्नल सिम भी अटैच होती है, जो कि रेडियो सिग्नल मैनेजमेंट के थ्रू हमारे जो सिग्नल्स होते हैं उसको रिसीव कर पाती है by the help of tower, जैसा कि अभी मैंने प्रीवियसली बताया था। तो I hope आपको ये मेमोरी स्ट्रक्चर समझ में आ गया होगा। और Mobile System Organisation के बारे में आपको कुछ अच्छी अच्छी जानकारी, फैक्ट्स मिले होंगे। और इसी तरीके से कुछ और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स, कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल पर आप विजिट, विजिट कर सकते हैं और इसी तरीके से लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करते रहिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर करें जिससे कि उनको भी इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में जानकारी मिले। और अगर आपको थोड़ी सी भी एफर्ट्स लग रहे हैं तो please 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 do subscribe and like. और हम थैंक यू वेरी मच आप अभी तक इस चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए, इतना प्यार और सपोर्ट करने के लिए, इतना अप्रिशिएट करने के लिए, जो भी हैं आपके लिए हैं और आपके साथ ही जुड़े हैं। और कोई भी क्वेरी है कमेंट सेशन में पूछना बिल्कुल ना भूलें, कमेंट सेशन में आप पूछ सकते हैं। दिस इज ओपन प्लेटफॉर्म और ये आप ही की फैमिली और आप ही का प्लेटफॉर्म है। ऐसे ही सपोर्ट करते रहे। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ हम लोग मिलते हैं। तब तक के लिए good bye, have a nice day.